हेलो दोस्तों, मैं पूजा एक नई रेसिपी के साथ आपका स्वागत करती हूँ। तो आज की रेसिपी लेकर आई हूँ फ्रेंड्स Namkin ki recipe. इस Namkin को फ्रेंड्स आप पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये Namkin बहुत ही खास्ता, बहुत ही क्रंची बनता है फ्रेंड्स। आप इसे बनाकर महीनों स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है फ्रेंड्स। तो चलिए रेसिपी को हम शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो मैं यहाँ तीन कप मैदा ले रही हूँ फ्रेंड्स, और ये मैदा लगभग 500 ग्राम है। तो नमक इसमें हम स्वाद के अनुसार डालेंगे फ्रेंड्स। एक छोटा चम्मच हम डालेंगे कलौंजी और अजवाइन, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा Namkin का फ्रेंड्स। तो बस इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है ताकि नमक मैदे में अच्छे से मिल जाए। तो मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स एक कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने डाला है रिफाइंड ऑयल, क्योंकि मैंने यहाँ तीन कप मैदा लिया था इस वजह से। तो बस इसे हम मिक्स कर लेंगे हाथों से, और हाथों से बिल्कुल मसलते हुए इसे मिक्स करिएगा ताकि रिफाइंड ऑयल मैदे में अच्छे से ऑब्जॉर्ब कर ले। इससे क्या होता है फ्रेंड्स कि आपका Namkin बहुत ही परफेक्ट बनेगा, बहुत ही खास्ता। तो देखिए मुट्ठी बनाने पे इस तरीके से होल्ड हो रहा है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें नॉर्मल पानी डाल के हम एक टाइट सा आटा लगा लेंगे। तो हमें सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है, बिल्कुल टाइट लगाइएगा फ्रेंड्स। तो पानी आप इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स आटा हमारा लग गया है। अब इसे अच्छे से थोड़ा सा हम चिकना कर लेंगे मसलते हुए, और बस इसे हम 10 मिनट के लिए, 10 से 15 मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। फिर हम Namkin बनाएंगे और 10 मिनट 15 मिनट हो जाएगा। तो देख रहे हैं फ्रेंड्स आटा कितना सॉफ्ट हो गया है और चिकना भी हो गया है। तो इसे हम हाथ से मसल कर थोड़ा सा और चिकना कर लेंगे और बराबर हिस्सों में लोई तोड़ लेंगे। तो बस इस तरीके से हम एक बड़ा सा लोई तोड़ लेंगे और इसे हम बेल लेंगे फ्रेंड्स। इसे हम बिल्कुल रोटी से बड़ा साइज़ का हम बेलेंगे। देखिए जितना हो सके आप बड़ा बेल सकते हैं। तो देखिए इसकी थिकनेस इस इतनी होनी चाहिए फ्रेंड्स, देखिए इतनी थिकनेस होनी चाहिए। तो बस हम एक कटर लेंगे इस तरीके का। आप कोई सा भी डिज़ाइन बना सकते हैं। अगर आपके पास कोई सा भी डिज़ाइन का कटर हो तो आप उस तरीके का डिज़ाइन बना सकते हैं। बस हम इस तरीके से कट कट कर लेंगे फ्रेंड्स। देखिए तो ये बिल्कुल स्टार जैसा लुक हो जाता है Namkin का, जो कि देखने में बहुत ही अलग होता है फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से हम सारे Namkin को काट लेंगे। बहुत ही इजी है फ्रेंड्स, बहुत ही जल्दी कट जाता है। तो देखिए मैंने सारा काट लिया है। अब हम चलते हैं फ्रेंड्स फ्राई करने। तो तेल को मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तेल को आप बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे गर्म करिएगा। इसमें थोड़ा सा टुकड़ा हम डाल कर चेक कर लेंगे तो इस तरीके से बबल्स आने लगेंगे। तो बस तेल हमें इतना ही गर्म होना चाहिए। अब हम इसमें सारे Namkin को एक एक करके डाल देंगे फ्रेंड्स।
तो सारा हम नमकीन एक ही साथ में डाल दे रही हूँ फ्रेंड्स इसमें। तो बस नमकीन को हमें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है फ्रेंड्स। तो हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल नहीं फ्राई कीजिएगा। जितना मीडियम फ्लेम पे आप इसे फ्राई करेंगे नमकीन का कलर उतना ही प्यारा आएगा, बिल्कुल इवन, बिल्कुल बराबर कलर आएगा फ्रेंड्स। और ये बहुत ही खास्ता और बहुत ही क्रंची भी बनेगा। तो गैस का फ्लेम आप बिल्कुल मीडियम रखिएगा। और इसे गोल्डन होने में फ्रेंड्स चार से पाँच मिनट ही लगते हैं। तो देखिए गोल्डन होना शुरू हो गया है, काफ़ी प्यारा कलर आया है फ्रेंड्स। और इसे लगभग तीन मिनट हो चुके हैं। तो दो मिनट के लिए हम इसे और फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मीडियम फ्लेम पे फ्राई करने का फ़ायदा ये होता है फ्रेंड्स कि आपका कलर बिल्कुल इवन आएगा। देखिए आपको कहीं से भी नहीं लगेगा कि कहीं ज़्यादा लाल हो गया है और कहीं कम। तो ये हमारा नमकीन फ्राई हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए कितना प्यारा कलर आया है। तो चलिए इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं फ्रेंड्स। और ये लीजिए नमकीन हमारा बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स कितना प्यारा कलर आया है। देखिए आपको कहीं से भी नहीं लगेगा कि कहीं ज़्यादा लाल हो गया है और या फिर नमकीन पे बबल्स हो गए हैं, बिल्कुल नहीं फ्रेंड्स। काफ़ी स्मूथली आपका ये नमकीन फ्राई होगा अगर आप मीडियम फ्लेम पे आप इसे फ्राई करेंगे तो। तो मैं आपको एक तोड़ कर भी दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। देखिए कितना खास्ता और कितना क्रंची बना है। बस ये जैसे ही ठंडा हो जाएगा फ्रेंड्स, आप इसे एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके महीनों रख सकते हैं फ्रेंड्स। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और जब भी कोई गेस्ट आए तो आप इसे फटाफट से सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में फ्रेंड्स। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए। और वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो घंटी आती है उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक ज़रूर कर लें। Thank you.